Hello friends, competitive online classes में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है छत्तीसगढ़ का इतिहास, जो कि C G P S C prelims, C G Vyapam और जो भी राज्य स्तरीय परीक्षाएँ होती है छत्तीसगढ़ से रिलेटेड, उसमें यह सब्जेक्ट बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। सबसे पहले आज हम देखने जा रहे हैं छत्तीसगढ़ का इतिहास में प्रागैतिहासिक काल। छत्तीसगढ़ पहले जानते हैं कि छत्तीसगढ़ के इतिहास को जानने का स्रोत क्या-क्या है। पहला है प्रशस्ति लेख, शिलालेख, ताम्रपत्र लेख, स्तंभ लेख आदि के आधार पर छत्तीसगढ़ का इतिहास जो है वो लिखा गया है। छत्तीसगढ़ का इतिहास भारत के इतिहास से प्रभावित है, जो मानव सभ्यता के प्रारंभिक विकास से लेकर आधुनिक काल तक के लंबे इतिहास का साक्षी रहा है। हम छत्तीसगढ़ के इतिहास को तीन भागों पर बांट के अध्ययन कर सकते हैं। पहला जो है प्राचीन छत्तीसगढ़ का इतिहास, दूसरा आता है मध्यकालीन छत्तीसगढ़ का इतिहास और तीसरा है आधुनिक छत्तीसगढ़ का इतिहास। इतिहास को तीन भागों में अगर हम विभाजित करें तो पहला आता है प्रागैतिहासिक काल, दूसरा आता है आद्य ऐतिहासिक काल, तीसरा आता है ऐतिहासिक काल। ये इतिहास का यह काल विभाजन लिपि के आधार पर किया गया है। तो हम सबसे पहले प्रागैतिहासिक काल के बारे में देखते हैं। प्रागैतिहासिक काल में चार काल आते हैं, जैसे पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल और नवपाषाण काल। पहला देखिए प्रागैतिहासिक काल क्या होता है ये देख ले पहले। इतिहास का वह कालखंड जिसमें इतिहास जानने के लिए कोई लिखित प्रमाण नहीं मिलते, किंतु छत्तीसगढ़ के अनेक क्षेत्रों में इस काल को जानने के कई प्रमाण प्राप्त हुए हैं। इस काल को इस काल को भी चार भागों में विभाजित किया गया है। पहला जो है वो पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल और नवपाषाण काल। फिर इसके बाद एक एक करके हम इस टॉपिक को डील करते हैं। फिर उसके बाद अगर हम देखें तो आद्य ऐतिहासिक काल में सिंधु घाटी सभ्यता आता है, जो कि उत्तर भारत, पाकिस्तान और बलूचिस्तान वाला क्षेत्र था। तो इस काल को छत्तीसगढ़ में नहीं पढ़ा जाता क्योंकि छत्तीसगढ़ की सीमाएँ मध्य भारत और दक्षिण भारत में सीमित रहती है और जो उत्तर भारत का क्षेत्र है उसमें सिंधु घाटी सभ्यता को पढ़ा जाता है। तो इसलिए हम छत्तीसगढ़ को इस काल में मतलब सिंधु घाटी सभ्यता के कोई जो कोई भी साक्ष्य छत्तीसगढ़ से प्राप्त नहीं होते, इसलिए हम इसे स्किप करते हैं। तो आइए हम एक एक करके पढ़ते हैं। प्रागैतिहासिक काल, इसका जो कालखंड है वो है अज्ञात काल से 2500 ईसा पूर्व। प्रागैतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल इसे पाषाण काल के नाम से भी जाना जाता है। पाषाण का अर्थ होता है पत्थर, क्योंकि हमें इसकी जानकारी पत्थरों से प्राप्त होती है, इसलिए हम इसे पाषाण काल के नाम से भी जानते हैं। इस प्रागैतिहासिक काल को पहले पंडित लोचन प्रसाद पांडे ने मानव जाति की सभ्यता का जन्म स्थान कहा है। प्रश्न ये भी पूछ सकता है कि मानव जाति की सभ्यता का स्थान किसे कहा गया है, तो हमारा उत्तर रहेगा प्राग ऐतिहासिक काल। और इसे किसने कहा है, वो है पंडित लोचन प्रसाद पांडे। फिर नेक्स्ट पॉइंट है, यहाँ की गुफाओं में उकेरे गए शैल चित्र की खोज सबसे पहले इंजीनियर अमरनाथ दत्त ने 1910 में किया था। इस काल में पुरातात्विक वस्तुओं के आधार पर इतिहास लिखा गया है, जैसे चित्रकारी, किसी वस्तुओं का प्रतिरूप, खुदाई के आधार पर मिले साक्ष्य आदि आधार पर इतिहास का नया मोड़ मिलता है। अब देखते हैं कि पूरा पाषाण काल के साक्ष्य किस किस जगहों से मिले हैं। पहला है रायगढ़। रायगढ़ के कबरा पहाड़ में लाल रंग की छिपकली, कुल्हाड़ी, घड़ियाल आदि के चित्र प्राप्त हुए हैं। यह है कबरा पहाड़ की गुफा, जिसे छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी गुफा माना जाता है। नेक्स्ट देखते हैं तो इति इस प्राग ऐतिहासिक काल को हम अध्ययन की दृष्टि से चार भागों में बांटा गया है। पहला है पूर्व पाषाण काल। पूर्व पाषाण काल, इस काल से जो प्राप्त साक्ष्य है वो है रायगढ़ जिले के सिंघनपुर की गुफा और महानदी घाटी। विशेष देखें तो कुदर पत्थर मिले हैं इस क्षेत्रों से। सिंघनपुर में मानव आकृतियाँ, सिंघनपुर में जो मिली है मानव आकृतियाँ मिली हैं। सीधी डंडे के आधार आ, आ, सीधी डंडे के आकार में तथा सीढ़ी के आकार में प्राप्त हुई है।
राज्य में सबसे अधिक शैलचित्र जो है वो रायगढ़ जिले से प्राप्त हुए हैं, इसलिए रायगढ़ जिले को शैलाश्रयों का गढ़ कहा गया है। अगर हम अन्य स्थलों की बात करें तो इसमें मिले हैं रायगढ़ के बोतलदा, छापामाड़ा, भंवरखोल, गीधा, सोनबरसा के शैल में शैल चित्रों के साथ साथ लघु पाषाण औजार यहाँ से प्राप्त हुए हैं। उसके बाद जो दूसरा पाषाण काल है वो है मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल में रायगढ़ के कबड़ा पहाड़ में लाल रंग की छिपकली, कुल्हाड़ी और घड़ियाल आदि के शैल चित्र प्राप्त हुए हैं। इसके अलावा मध्य पाषाण काल के महत्वपूर्ण साक्ष्य लंबे फलकदार औजार, अर्धचंद्राकार लघु पाषाण औजार मिले हैं। फिर आता है उत्तर पाषाण काल। उत्तर पाषाण काल में रायगढ़ के महानदी घाटी तथा सिंघनपुर की गुफा और बिलासपुर के धनपुर क्षेत्र से साक्ष्य प्राप्त होते हैं। यहाँ से मानव आकृतियों का चित्रण मिलता है और औजारों की आकृति की खुदी हुई खुदी हुई चित्र प्राप्त होती है। फिर हमारा आखिरी जो है, आखिरी पाषाण काल, वो है नवपाषाण काल। नवपाषाण काल का जो साक्ष्य है वो प्राप्त हुआ है चितवा डोंगरी और राय राजनांदगांव का चितवा डोंगरी और रायगढ़ के टेरम और दुर्ग के अर्जुनी से प्राप्त हुआ है। चितवा डोंगरी राजनांदगांव में जो चितवा डोंगरी है उसकी जो खोज है वो किया है बघेल और रमेंद्र नाथ मिश्र जी ने, जिसमें मानव आकृति और पशु एवं अन्य रेखांकन चित्र प्राप्त हुए हैं। इस काल में लोग अस्थायी कृषि करना प्रारंभ कर लिए थे। इसके बाद कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट है वो देखते हैं प्रागैतिहासिक काल के बारे में, जो कि कई बार एग्जाम्स में पूछा गया है। सबसे पहला जो है, छत्तीसगढ़ के प्रागैतिहासिक काल के सबसे ज़्यादा चित्र जो है वो रायगढ़ ज़िले से प्राप्त हुए हैं। इसलिए हमने पहले भी कहा था, इसलिए रायगढ़ को शैलाश्रयों का गढ़ भी कहा गया है। प्रदेश में शैला चित्रों की खोज सर्वप्रथम ब्रिटिश इतिहासकार एंडरसन ने 1910 ईस्वी में की गई की थी।
तो शैलाश्रयों की खोज किसने किया है? उनका नाम है एंडरसन। नवपाषाण काल के अवशेषों की सर्वप्रथम जानकारी रमेंद्र नाथ मिश्र और डॉक्टर भगवान सिंह ने प्रदान की। बृहद पाषाण काल दुर्ग में शव स्थान मिले हैं। पुरातात्विक विभाग और इतिहास विभाग पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय द्वारा प्रोफेसर कामले के सर्वेक्षण दल को तीर फलक प्राप्त हुआ, जो कि महंत घासीदास संग्रहालय रायपुर में सुरक्षित रखा गया है। छत्तीसगढ़ के महापाषाण युग के स्मारक दुर्ग, रायपुर, सिवनी, रीवा जिले में पाए गए हैं। दुर्ग जिले में स्थित धनोरा में एक स्थान पर 500 महापाषाणकालीन स्मारक प्राप्त हुए हैं, जिन्हें चार वर्गों में विभाजन किया गया है। उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन में यहाँ प्रथम वर्ग के तीन और तथा दूसरे वर्ग के एक स्मारक की उत्खनन किया गया है। उसके बाद जो हमारा अगला जो टॉपिक है वो हम नेक्स्ट क्लास में देखेंगे, जो कि है वैदिक काल। छत्तीसगढ़ में वैदिक काल से संबंधित जो जो जानकारियाँ हैं उनके बारे में हम देखेंगे। Thank you. अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और हमारा जो सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा दीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है वैदिक काल, वो उसकी जानकारी, उसका नोटिफिकेशन जो है वो आपको पर तक आ सके। Thank you for watching.